Price में Uptrend के दवडान, अगर 3 Black Cross Candlestick Pattern बनता है तो जिनरिली मुहां पे सब लोग सेल करने का ऑपरचिनोटी देखता है क्योंकि 3 Black Cross Candlestick Pattern को very strained reversal Candlestick Pattern माना जाता है लेकिन मेरा Observation के हिसाब से इस pattern कोब bullish pattern के हिसाब से trade कर देख तो ज़्यादा अच्छा होगा मतलब ये बैटन बनने के बाद आप बाइंग ओपर्चुनिटी ढूंडोगी तो अच्छा प्रॉपिट भी कर पाओगी जैसे आपके सामने ये चार्ट है स्टॉक का नाम हिकल इसमें 1621 को 3 ब्लाक क्रोस बना था उसके बाद आप देख सकतो प्राइस निचे ना आ जाके वहीं से अपना ट्रेंड को कंटेन्यू करके एक अच्छा अपसाइड मूब दिया है बैंक इंडिया स्टॉक ने 16-7-2022 को 3 ब्लाक क्रोस बनाया था फिर वही से प्राइस अपसाइड एक अच्छा मूब दिया है टाइटन स्टॉक ने 25-11-22 में ये पैटन बनाने के बाद वही से अपसाइड एक अच्छा मूब दिया है तो ये 3 black cross pattern बनने के बाद वहां buy करके profit करने के लिए कुछ criteria को देखके वहां आपको buying decision लेना होगा और वो सब कुछ criteria इस वीडियो में मैं आपको details में समझाओंगा और क्योंकि आप इस तरह का bearish characteristic pattern बनने के बाद भी buying decision लेने जा रहे हैं तो उसका पीछे पुरा logic और psychology को भी मैं आपको समझाने की कोशिस करूँगा तो वीडियो का एक भी point मिस मत करना इस concept के details में जाने से पहले 3 black cross pattern क्या होता है उसका basic concept आपको clear होना चाहिए देखिए आप ट्रेंड के दवड़ान लगाता रगा lower low बना की 3 bearish candle बनता है और उसका lower shadow ना हो या छोटा हो तो उसे 3 black cross pattern कहते हैं अगर ये pattern chart के उपर आप ट्रेंड में बन जाता है तो तुरांत इसे बहुत सारे trader sale करने के सोचता है लेकिन आप ट्रेंड के दवड़ान इस तरह pattern बनने के बाद तुरों sell नहीं करना चाहिए sell कैसे करना है आज का topic हमड़ा वो नहीं है तो उसका details में हम नहीं जाएंगे तो इस तरह अप ट्रेंड में जब buyers price को control कर रहा था अचनक लगा था तिन candle में price को seller control करने लगा ऐसा situation में आपको next candle कैसा बनते उसे देखना है तो यहां next candle एक bullish candle बन गया और इस bullish candle में price को buyer strongly control कर लिया है तो यहां जो seller price को strongly control किया था वो इस price area में आके फिर से अपना control खो रहा है अभी आपको latest candle का close को देखना है अगर price इस candle में previous candle का कम से कम midpoint के उपर जाके close किया है तो आप buying position लेने के लिए सोच सकते हो उसके बाद आपको और भी कुछ criteria को देखना है जैसे latest candle में 10 period moving average 30 periods exponential moving average के उपर होना चाहिए next latest candle या फिर उसका previous candle में से कम से कम किसी एक का भी body 10 period moving average को touch करना चाहिए next 14 periods RSI latest candle में 80 के नीचे होना चाहिए next जहां से price को buyers control करना शुरू किया उस area में कोई support zone होना चाहिए ऐसा अगर ये सब criteria पूरा कर रहा है तो जहां से price को buyers अपने control में लेना शुरू किया था उसका थोड़ा नीचे stop loss रख किया आप buy कर सकते हो इसके बाद इस stock में price कितना उपर गया आप देख सकते हो बोट trend reversal का selling नहीं है कुछ traders यहां पहले से buying position को sell करके profit book किया है तो उनका profit book करने के करन जग price नीचे आ गया तो बोट traders कम price में profit book करना बंद कर दिया और sell order कम हो जाने के करन buyers फिर से price को control में कर लेता है और जैसे ही price थोड़ा strong हो जाता है तो और भी buyers इसमें buy करना शुरू करते है और price अपने main trend में ही जाता रहता है तो जो जो criteria मैंने आपको बताया वो सभी का help से यह pattern मतलब यह 3 black cross pattern reversal का है या profit booking का है उसका अंदजा लगा के आप इसको trade कर सकते हो अब एक सबाल अपके mind में हो सकता है कि 3 black cross pattern बनाने के बाद अगर कोई strong buyers control candle बनाए बिना छोटा-छोटा candle बना के कूसरसन trade करे तो उस situation में हम क्या करे तो ऐसा सिनारियो में इस दोड़ान अगर कोई strong seller control candle ना बने तो आपको उस chart को watch करते रहे ना है जब कोई strong buyers control candle बन जाये और उस जगा पे जो जो criteria मेंने बाताया वो fulfill हो रहा है तो आप उस जगा पे भी buy करने के सुच सकते हो इंटरडे टेडिंग के लिए इस सिस्टेम का आप use करोगे 5 मिनिट या 15 मिनिट चार्ट के उपर और short term swing trading या positional trading के लिए आप use करोगे 1 day चार्ट के उपर तो इस वीडियो को मैं यही पर समप करोगा इसी तरह वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिलना है तो वीडियो को ज़रूर सेयर करना आज पी लाली इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में नहें कोई concept के साथ